Good morning friends, आज हम लाए हैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारी कहानी जो आपके क्लास 2nd Unit 6 से विलोंग करती है और मेरे प्यारे बच्चो आपको पता है इस कहानी का जो टाइटल है वो है करली लॉक्स करली मानी होते हैं घुंगराले ऐसे ऐसे और लॉक्स मानी होते हैं हेयर वाल ये जो लंबी लंबे वाल होते हैं इनको लॉक्स बोलते हैं और करली मानी घुंगराले चल्ले वाले चल्ले जैसे वाल होते हैं किसी के देखा होगा आपने गल्स में इसे ऐसे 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 बाल होते और आगे है थिरी वियर्स तीन भालू तो कहानी सुरू करने से पहले बच्चो हम आपको कुछ पिक्चर्स दिखाते हैं सबसे पहले देखेंगे एक प्यारी सी खुबशुर्ट एक लड़की है गुडिया की तरह बहुत प्यारी सी देख आए पच्चो आपकी तरह है खुबशुरण जैसे आप लोग खुबशुर्त होते हैं ये देखो तीन भालू है इसमें ये पापा भालू है ये मामा भालू है और ये बेटा भालू है मतलब वियर्स का ये परिवार है भालू का ये परिवार है ठीक है और एक दिन क्या करती है ये बच्ची जो करली लॉक्स थी उनके घर में पहुँच जाती है खाना खाती है और सो जाती है तो देखो इस तरह से सो जाती है बच्ची है और ये पूरा परिबार इसको देखता है कि अरे हमारे घर में ये कौन सो रहा है ये सारे भालू बहुती सर्प्राइज हो जाते हैं बहुती अचंबे में पड़ जाते हैं तो चलो बच्चो तो शुरुआत करते हैं हम अपनी कहानी को हैं और फाइंड आउट करते हैं कि हुआ क्या था इस कहानी में तो देखें वन्स एक वार की बात है दियर वाज अगर एक लड़की थी विद कर ली है और उसके बाल बड़े प्यारे थे ऐसे घुंगराले बाल थे ऐसे ऐसे घुंगराले बाल थे हर नेम बाज करली लॉक्स और इसी लिए इस बच्ची का नाम घुंगराले बालों बाली लड़की रख दिया था वन डे एक दिन की बात है पता नहीं उसके दिमाग में क्या आया जंगल में चली गई वो नियर हर हाउस और पता है इस लड़की का जो घर था ना बच्चो वो जंगल के पास था जंगल के पास जो था बहीं इसका मकान बना हुआ था इसके पापा ममी ने बना रखा था अब जंगल में जब वो गई तो सी सा मानी देखा एक कोटेज मानी होती है जोपड़ी तो उसने जोपड़ी को देखा बच्चो एज एनिवड़ी इन सी आस्ट उसने पूछा हलो कोई है यहाँ पर क्योंकि वो उस जोपड़ी में चली गई थी देखा बच्चो पता है कोई रहता था भालू का एक परिवार रहता था भालू होती ना भालू मामा कहां चले इस तरह से भालू आया चम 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 आपने पोईम सुनी होंगी तो दे हैड गॉन फॉरा बाग ये सारे लोग जो भालू का परिवार था वो टहले गए थे करली लॉक्स वेंट इन और ये जो करली लॉक्स नाम की लड़की थी वो इस जोपड़ी में घुस गई वो ये देखना चाहां दी थी कि भाईया इसमें रहता कौन है सी सादेयर वाल्स आप पोरेज उसने देखा कि बहाँ पर ऐसे कटोरे रखे हुए थे ऐसे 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 थिरी वाल्स थे और उनमें पॉरेज था पॉरेज यूनोवेल दलिया कहते हैं पॉरेज को तो उनमें पॉरेज रखा था ओन दा टेवल और यह बदलिया कहां रखा था बच्चो टेवल पर रखा था देर वाजा बिग बॉल बहाँ पर पेटा एक बड़ा सा बॉल था एक बड़ा सा कटोरा था फोर पापा भीयर ये देखो ये हमने बता है पापा भीयर के लिए था बड़ा वाला कटोरा middle size wall for mama वीयर और एक पीच का कटोरा जो middle वाला था वो mama के लिए था and a tiny little wall for the baby bear और एक छोटा सा कटोरा था बच्चो वो इस वाले बीयर के लिए था ये छोटे से बच्चे के लिए भालू के लिए था अब देखो इन्होंने देखाया है ये छोटे वाले भालू का कटोरा ये मम्मी वाला और ये कटोरा पापा वाला है और इन सब में क्या रखा है बताओ बताओ अच्छा बताओ बेलू बताओ बेलू बताओ हाँ पॉरेज रखा था देगो बेलू नहीं बता दिया ऐसे ही आप भी बता दो सकते हो जब मेरे सामने होगे तो आप भी बता दोगे फिर क्या हुआ करली लॉक्स वाज हंगरी अब ये वाली जो लड़की थी जंगल में गई थी तो बहुत भूख लगी थी से सबसे पहले उसने जो बड़ा वाला वाल था उससे दलिया खाया इट वाज वेरी हॉट ये तो बहुत करम था सी एट फ्राम दा मिडिल साइज वाल फिर उसने मम्मी वाले का दलिया खाया इट वास टू कोल ये वाला बहुत थंडा था ये वाला दलिया बच्चो बहुत थंडा था मिडिल वाला see ate from the tinny little wall और उसे जो बेबी वाला था उसमें से खा लिया it was just right ये भी ठंडा था curly log set up all the porridge low इतनी भूखी थी इतनी भूखी थी वो तीनों कटोरों के दलिये को खा गई और फिर बच्चों क्या हुआ then she went to the bedroom और उसे फिर खाना खाने के बाद नीद आने लगी कहते हैं ना खाना खाने के बाद नीद आती है ऐसी इस curly locks को खाना खाने के बाद नीद आने लगी देर वाजा विग वैट बहां पर एक बहुत बड़ा सा बैट था यह बड़ी से बिसतर लगा हुआ था उस पे उसके बाद क्या हुआ फ़ार पापा ये बड़ा वाला बैड किसके था लियर पापा का था अब middle size उट फ़ार ओर मामा और middle size बैड था किसके लिए मामा के लिए था मामा भी एर and a teeny little तो तीन एक छोटा इससे कम और एक सबसे छोटा था जो बैड वो किस के लिए था इस वाले बच्चे के लिए था दब बैड वाज वेरी जो बड़ा वाला बैड था ना बैटा तो वो hard तो जो बड़ा वाला बैड था वो hard था थोड़ा सा the middle size bed was too soft और जो बीच वाला बैड था मतलब middle वाला वो बहुत soft था बहुत मुलाइम था but the tiny little bed was just right तो जिस तरह से middle वाला मुलाइम था इसी तरीके से जो छोटा वाला बैड था वो भी बड़ा मुलाइम था करली लॉक्स फेल असली पिंदा टिनी लिटिल बैड अब जो करली लॉक्स थी, करली लॉक्स इस लड़की का नाम है तो वो छोटे वाले बैड पर सो गई दा बियर फैमिली केम बैक अब क्या हुआ, ये जो भालूओं का परिवार था वो बापास आगे टहलने के बाद तो पापा बियर अपनी भारी आवाज में बोला कस ने मेरा दलिया खा दिया मुझे लग रहे कोई घर में आया और वो मेरा सारा दलिया खा गया ऐसे बोला somebody eat my porridge to sad mama we are तो mama we are बोली मुझे लगता है मेरा दलिया भी किसी ने खा लिया है somebody finish all my porridge sad baby we are in history little voice तो जो baby we are था ना, छोटा वाला भालू, उनका बेटा उसने बड़ी अपनी प्यारी अबाद में बोला मामा मामा, मेरा दलिया भी किसी ने खा लिया है तो दा बियर फैमली वें टू दा बैड रूम तभी बियर फैमली बैड रूम में गई somebody slept in my bed, shouted पापा बियर तो पापा बियर बोले कोई मेरे बैड पे सोया था in his big gruff voice तो पापा ने बापनी भारी अवाज में कहा कौँ सोया था मेरे बैड पे somebody slept in my bed, too sad mama बियर मामा बियर वो लें देखो जी, हमारे भी बैड पर कोई सोया था somebody sleeping in my bed, sad baby we are in his tiny little boys तभी वो छोटा बाला भालू बोला पापा पापा देखो ना कोई मेरे बैड पे सो रहा है अब यचानक से यह सब सुना तो करली लॉक्स एक दम से चात गई तो करली लॉक्स वे बोक आप बोक मानी चात गई तो करली लॉक्स एक दम से जाग गई she shot the three bears उसने तीन भालूओं को देखा she jumped down and ran out of the cottage वो कूदी और जोपडी से बाहर आई as fast as she could और वो इतनी तेज भाग रही थी जितनी तेज भाग सकती थी तो फिर इस तरह से जो करली लॉक्स थी वो बियर फैमिली के घर से भाग गई अपने घर के लिए तो देखा ना बच्चो कितनी प्यारी कहानी थी इसको आप recite कर लीजीगा और एक दो बार पढ़िएगा फिर आपको यह पक्के से याद हो जाएगी जब आप इसको देख लोगे और हम बहुत जल्दी एक नई कहानी लेकर आएंगे आपके पास तब तब के लिए बाई बाई